लिए सबसे पहले आपको इजी टूनेट.com सर्च करना होगा तो आपके सामने इजी टूनेट.com का जो अफीशल वेबसाइट है यहाँ पर देखने को मिलेगा इसको यहाँ से ओपन कर लेना है ठीक है उसके बाद आपका जो ही तीन बार मेरिट लिस्ट जारी होता है जो भी लिस्ट में आपका नाम आएगा ठीक है उसके हिसाब से आपका इंटिमेशन लेटर आएगा तब जाकर आपको एडमिशन करवानी पड़े बाकि नीचे आएंगे तो अप्लिकेशन फीक हम बात करें त फिर अधर भी किसी बोर्ट से पास है दौसी पास कर चुके हैं और 11 पे आपको एडमिशन लेना है तो आसाणी से आप यहां पर ले शकते हैं तो यहां पर अप्लाई करने का लिंक मिलेगा तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने पूरा लिंक किसका खुल जाएग जहां पे सबसे पहले अपना जो board है जहां से अपने दोसी पास किया हुआ है उसकी जनकारी आपको बतानी है कि आपने जो है कहां से पास किया हुआ है तो इसमें देख सकते हैं कि other state भी दिया गया है अगर आप other state से पास आउट है तो उसकी जनकारी आप यहां पे select कर सकते है या फिर आप बिहार बोड से हैं, जैसे कि मान लेजिए काफी सरे बच्चे जो है बिहार बोड से मैटिक पास किये हुए हैं और उनको 11th में अडमिशन लेना है, तो जो है बिहार बोड का ही सेलेक्शन करेंगे, जो कि 1st में ही आपको देखने को मिल जाएगा, तो इसका सेले इच्छा मिलता है, तो बारसिक मतलब जो पास करते हैं, पूरक में जाते हैं, तो अगर ऐसा आपका कंडिशन होगा, तो देख लिजेगा, नहीं तो एन्वल नहीं आपको सलेट करना है, उसके बाद यहाँ पर आपना जो भी डेट अबर्थ है, जो कि आपके मैटी के जो भी डेटा होगा, अगर उपिहार पोट से पढ़ा हुआ है, तो उसकी पूरी जनकारी यहाँ पर खुल जाएगा, एक बार जनकारी को जरूर चेक आउट कर लेना, उसके बाद यहाँ पर फोटो आपको अपलोड करना है, जो कि JPG, JPG, फोर्मेट में होगा, आप अगर से यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे, तो जो भी उसका उनक प्राप्थ हुआ होगा, मैट्रिक में, उनक यहाँ पर फैज कर लेता है, यह डालना नहीं पड़ता है, फिर यहाँ पर जो उसकोल से उसने पढ़ाई किया हुआ है उसका एड्रेस यहाँ पर डालना है, फिर यहाँ पर आपको बताना है कि कब जो इसकोल छोड़ी हुई थी, तो यहाँ पर उसका जो इसन आपको देखनी को मिल जाएगा, अगर उसको छोड़ भी सकते हैं, नहीं तो आप अपने हिसाप से से इलेट कर सकते हैं, उसके फिर यहाँ पर आपना जो ब्लॉट ग्रूप है, अगर आपको पता है, तो बता सकते हैं, नहीं है, तो इसको छोड़ सकते हैं, और यहाँ पर पूरा जो इपना एड्रेस फिल आप करना है, जिसके आपका राजय कहा है, फिर यहाँ पर आपका डिश्टी कहा है, वो बतान देना होगा उसके बाद यहां पर पिन कोड लिखना है फिर यहां पर एक मोबाइल नमबर देना है द्याँ रखेंगे एक मोबाइल नमबर एक ही अप्लिकेशन के लिए इस्तेमाल किया जाएगा फिर यहां पर आपको जो है इमेल आईडी लिखना है उसके बाद यहां पर आ ही रहता है लेकिन अगर लगता है कि नहीं गल चलीक अपने हिसाब सेppers वह खे और दें look इसके बाद अगर आप EWS है, यहाँ पर Yes कर सकते हैं, नहीं है तो इसमे no रहने देंगे, उसके बाद यहाँ पर कम से कम 10 कॉलेज का प्रिरिसेंस आपको देना होगा, फिसेंस बीस इसके प्रिरिसेंस आप दे सकते हैं, जिसमें आप Addiction लेना चाहते हैं, क्योंकि उसमें ही आपका merit बनता है जो भी आपका अंग होता है उसके भी हाप पे और merit बनने के बाद जब आपका intimation letter जारी होता है तो वहीं पर आपको admission करवानी पड़ती है तो यहाँ पर सबसे पहले जो भी आपका college है जहाँ पर admission लेना चाहते हैं उसका जो भी district है उसका selection करेंगे फिर यहाँ पर उसका जो college का name है यहाँ पर थुरदेर के बाद सो करेगा इस तरह सेलेक्ट करने का option आएगा जिसमें भी अपना admission लेना चाहते हैं जिसमें आप first priority देना चाहते हैं ठीक है उस college का selection आपको पहले करना है और उस तरह से करके जो है 10 college का आपको selection करना है जैसे कि मुझे इस college में admission लेनी है तो मैंने इसका selection कर लिया हुआ है उसके बाद यहाँ पर आपको संकाय बताना है कि आप जो है कौन से अपना जो stream है उससे जो है intermediate करना चाहते हैं तो देखिए जो भी यहाँ पर college का selection करेंगे उसमें जो भी stream available होगा वही आपको देखने को मिलेगा कई सारे college जैसे हैं जहाँ पर commerce का facility नहीं है आप commerce करना चाहते हैं तो आपको पता करना पड़ेगा कौन सा college जो है commerce करवाती है ठीक है उसके हिसाब से आप जनकारी को select करेंगे तो यहाँ पर जो आपका stream है ना देखने को मिलेगा जैसे कि माल लीजे मुझे आठ से करना है तो मैं यहाँ पर arts का selection करूंगा आप अपने हिसाब से देख लेंगे ठीक है अब यहाँ पर college का जो है यहाँ पर preference देना है तो आपको का selection करना है जो भी आपको college में admission लेनी है उस college का selection आप इस तरह से ढूड़ सकते हैं यहाँ पर फिर यहाँ पर stream बतायाएंगे कि आप कौन से stream से करना चाहते हैं और फिर इसको यहाँ पर जो दूसरा preference है आपको दूसरा तो देदी अप तीसरा का option है इसको क्लिक करेंगे त इस तरह से आपका college का नियम है ना aid हो जाएगा तो कम से कम जो है दौस कॉलेज का यहाँ पर selection करना होगा अधिकतम जो है आप चाहें तो इस तरह से देखेंगे हमने दौस को लेज का selection यहाँ पर कर लिया हुगा है अब मुझे college का से प्लेक्सन करना है ठीक है तो मैं करना है तो इस पर आपको क्लिक करना है अब आपके सामने जो ये पूरी आपका एपलिकेश क्कीर फ़र्म है देखने को मिलेगा जिसमें आपने जूभी जनकारी फिल-ाउट किया हुआ यह दीश होगा उस विदाले में admission लिया होगा तो इसका selection यहाँ पर करेंगे मैं बताना आपको भूल गया था बाकि और भी जनकारी नीचे हैं आप देखेंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पर जो भी अपने college का selection किया हुआ है वो आपको देखने को मिल जाएगा तो इसको जरूर चेक आ करेंगे तो यहाँ पर पूछेगा कि आप form को अपने verified कर लिया हुआ है तो हमने verify कर लिया हुआ है OK के button पर click करेंगे फिर यहाँ पर पर करने का जो है option आपको access bank और HDFC bank देखने को मिलेगा तो जिससे भी आप करना चाहते हैं अलाकि payment gateway आप किसी भी bank से कर सकते हैं उसमें कोई दिकत नहीं है तो उसका selection करेंगे proceed for payment के button पर click करेंगे अब यहाँ पर payment जो है credit card, debit card, net banking जिससे भी आप payment करना चाहते हैं उससे आप payment कर सकते हैं चले मैं credit card से payment यहाँ पर कर देता हूं तो इस तरह से आपका जो payment है यहाँ पर successful हो जाएगा यहाँ पर जो भी print application copy है इस पर click करके आप अपने application का जो print out है यहाँ पर click करके print out कर सकते हैं और अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं अब इसके बाद जो है आपका merit बनेगा जिस भी college में आपका intimation letter जारी होगा वहाँ पर जाकर आपको admission करवानी होगी जिसकी update समय समय पर आपको दी जाएगी